Hello friends, previous video में यहाँ पे काफी सारे कमेंट आयो वे थे जिसमेंसे एक काफी important comment यह था कि आचार सहीता याने election के दोरान जो है result पर आपका असर होता है कि इसके बारे हम लोग discuss करने वाले है तो जिसका answer है नहीं आचार सहीता अगर लग भी जाता है तब भी जो है आपका कोई भी result पर यहाँ पे असर देखने को नहीं मिलता है यहाँ पे हम लोग एक document पढ़ने वाले है जो government की तरफ से जारी किया जाता है वह document हम लोग पढ़ने वाले यह screenshot है उस document का यहाँ आप हम लोग पढ़ेंगे regular recruitment और appointment और promotion through the UPSC, state public service commissions और stop selection commission और any other statutory authority can continue ठीक है वो continue कर सकती है आप है clearly mention किया गया है recruitment through non statutory bodies will require prior clearance of the election commission याने इसके अलवा ठीक है याने UPSC, state public service commission और stop selection commission और any other statutory authority can continue तो वो जो है अपने recruitment process को continue रख सकते है चाहे वो हो appointment देनी के बात हो, promotion के बात हो या फिर recruitment के बात हो अगर बात करेंगे अपर government sector की तो यहाँ पे वो process जो है वो continuity में होती है ठीक है चाहे वो appointment हो, चाहे वो promotion हो, चाहे वो recruitment निकलने से संब्दित हो इसके अलवा अगर non statutory bodies अगर कोई notification निकालती है या फिर उसके result या फिर appointment के बात जब आ जाती है तब वहाँ पे clearance के जरुत परती है election commission को बढ़ी यहाँ पे KBS के case में यहाँ पे कोई भी ऐसा matter आपको देखने को नहीं मिलेगा आचार सही था याने code of conduct यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा KBS के regarding ठीक है वैसे तो जो नुए notice आया वा था जो news आ रही थी जो भी recruitment अगर प्रोसेस निकलती है जो भी recruitment निकलता है तो उसको 6 months के अंदर अंदर जो है उसको complete कराना होता है जैसे कि आप देख पारेंगे एककोनोमिक टाइम्स का यह news article है यहाँ पे जो government के तरफ से यह जारू लगो किया आगा था पर अभी तक कि हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है यह जो आर्टिकल है यह एकोनोमिक टाइम्स में आता है यहाँ पे लिखा गया है कि जो recruitment निकलती है जो notification निकलता है उस date से joining तक का जो date होता है वो 6 months के बितर बितर जो है सारी complete यहाँ पर यह देखने को नहीं मिलता है यह सिर्फ on paper है ठीके यहाँ पर कोई ने कोई reason से जो है यहाँ पर result को टांग दिया जाता है चाहे वो हो court case या फिर कोई other reason तो यहाँ पर जो आपका question था यहाँ जिसका अनसर में दे चुका हो कि अगर UPC State Public Service Commission या फिर Stop Selection Commission या फिर अगर कोई government की body अगर कोई recruitment process निकालती है तो उसका जो है आचार सहियता से कोई भी आपे लिए देना नहीं होगा आचार सहियता जो है वो अपने जगे रहेगा और recruitment process जो है वो अपनी speed से यानि अपने गती से आगे बढ़ते रहेगी तो यही था guys एक update आपको देने के लि प्लीज वीडियो को like कर दीजे, share कर दीजे अपने friends तक और channel को जरूर से subscribe कर दीजे, thank you very much guys